नमस्कार, आदाब, मैं हूं अब्दुल रहमान और आप देख रहे हैं Andaman Aaj Tak. पोर्ट ब्लेयर सिटी जिस तरह स्मार्ट है, उसी तरह इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट का Smart Meter भी स्मार्ट है। अब पोर्ट ब्लेयर सिटी किस तरह स्मार्ट है, आप देखिए, ना बिजली है, ना पानी है और ना ही साफ़ सुथरा है, लेकिन स्मार्ट सिटी का तमगा मिला हुआ है इनको। उसी प्रकार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट का जो Smart Meter है वो भी उतना ही स्मार्ट है। ना कोई मैसेज, ना कोई रीडिंग, ना कोई अपडेटेड हो रहा है ये मीटर, लेकिन स्मार्ट है। तो Smart Meter के नाम पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पब्लिक को ठगा जा रहा है एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा। एडमिनिस्ट्रेशन और ईएसएल के बीच में जो करार हुआ था, उस हिसाब से, उस करार के हिसाब से ना ईएसएल किसी भी तरह का उनका जो एग्रीमेंट है उसको फुलफिल नहीं किया गया है। जैसे हम देखेंगे, पहली बात तो ये कि जब ये Smart Meter लगाया गया था उससे पहले पब्लिक को जागरूक नहीं किया गया था, ना ही सोशल मीडिया में, ना ही न्यूज़पेपर में, ना ही रेडियो में इसके बारे में कुछ दिया गया था। ईएसएल और एडमिनिस्ट्रेशन के बीच में ये Smart Meter को लेकर बहुत सारे करार हुए थे। कुछ मुद्दों पर हम बात करेंगे, कुछ पॉइंट को हम चर्चा में लाएंगे Smart Meter को लेकर। जैसे एडमिनिस्ट्रेशन और ईएसएल के बीच में बहुत सारा करार हुआ था मीटर मीटर लगाने से लेकर। पहली बात तो ये जो मीटर लगाया गया वो यहाँ पे IT train बच्चों से मीटर लगवाया गया, उसके बाद उनको कुछ दिन के लिए नौकरी में रखा गया और उसके बाद उसको निकाल दिया। ठीक है, ये कंपनी की बात है, छोड़ दीजिए। अब जो मीटर, Smart Meter लगा हुआ है, ये Smart Meter लगने के बाद से काफ़ी सारे कंज्यूमर जो है परेशान है, काफ़ी उपभोक्ता परेशान है। सीजीआरएफ में ढेरों शिकायतें जमा पड़ी हुई है। अब जेई और एई को सीजीआरएफ में जाकर उनका केस का निपटारा करने का ही टाइम नहीं है। पब्लिक का कंप्लेंट के ऊपर कब वो ध्यान देंगे? Smart Meter को लेकर दिनों दिन नए नए कंप्लेंट आ रहे हैं। हमने काफ़ी लोगों से बात की, लोग काफ़ी परेशान हैं। Smart Meter को लेकर पब्लिक कितने खुश हैं, कंज्यूमर कितने खुश हैं, इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। जिसका Smart Meter लगने से पहले तीन सौ रुपये हर महीना आता था, आज वो तीन हज़ार रुपये पे कर रहा है।
सर नमस्कार।
नमस्ते नमस्ते भैया।
अ, सर आपका मैं देख रहा हूँ आपका भी Smart Meter लगा हुआ है, तो ये Smart Meter लगने से आप कितना संतुष्ट है सर?
जी। भाई जो पहले मीटर था ना वही ठीक था, अभी जो Smart Meter लगा ना उससे हम लोग बहुत तकलीफ होता भैया, क्योंकि ये ना हर महीना रीडिंग बढ़ा बढ़ा के दिखाता। मेरे घर में जो सामान है वो तो अभी नहीं आया, हर, हर दिन तो नहीं आता।
जी जी
जो पहले से वही, पहले मेरा मीटर बिल आता था सात सौ, आठ सौ, नौ सौ रुपया आता था, अचानक मेरा मीटर ढाई हज़ार, तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार इस तरह बढ़ने लग गया।
जी जी
तो इससे तो हम लोग बहुत तकलीफ, पहले जो मीटर था वही ठीक था सर, ये तो हम लोग बहुत तकलीफ। अभी हम एक सिंगल मैन आदमी कमाने वाला, अगर महीना में साल में अगर हमें पचास साठ हज़ार रुपये अगर हम इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट को देगा तो हम क्या खाएगा अपने घर में, बच्चों लोग कैसे पढ़ाएगा? मेरे घर में बच्चे लोग हैं, पढ़ने वाले बच्चे लोग हैं, फिर कोई नहीं, चार छः आदमी एक कमाने वाला आदमी है, और हर महीना मीटर मेरा यहाँ में साढ़े तीन हज़ार रुपया, चार हज़ार रुपया ऐसा मीटर आएगा तो कैसा हमारा घर चलेगा बताइए।
सर आपका किराया किराया रूम भी है क्या सर?
नहीं, किराया रूम नहीं है सर मेरा, अपने सिंगल ही रूम, किराया रूम नहीं है। तीन रूम का, तीन बेडरूम हॉल किचन घर है मेरा, उतना ही है। वही एक फ्रिज है और जो सात छः सात पंखा है उतना ही है।
तो ये मीटर लगने से पहले आपका कितना बिल आता था सर?
ये पाँच सौ, चार सौ, छः सौ ऐसा बिल आता था।
आ- अब कितना आ रहा है?
अभी साढ़े तीन हज़ार रुपये बिल है, तीन हज़ार दो सौ, तीन हज़ार तीन सौ। लास्ट महीना अभी हम बांधा था मई में आपका छः हज़ार रुपये बांधा, तीन महीने का छः हज़ार रुपये बिल बांध के आया।
ओके।
तो अब बताइए ऐसा से कैसा होगा बताइए।
सर नमस्कार सर।
नमस्कार।
आपका नाम सर?
जॉनी।
सर आप देख रहा हूँ आपका काफ़ी Smart Meter लगा हुआ है आप, आपके होटल पे, तो ये Smart Meter लगने के बाद आपको क्या फ़ायदा हुआ है सर?
इससे तो कोई फ़ायदा नहीं हुआ, भले हमको इससे नुकसान ही हुआ है। जब से ये लगा हम लोग का जो नॉर्मल मीटर रीडिंग जो पहले आता था अभी उससे बहुत ज़्यादा आ रहा है। नॉर्मल जो मेरा होटल का बिल है दस बारह हज़ार आता था, अभी लास्ट तीन दो महीना से ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड और उसके पहले ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, जबकि हमारे पास गेस्ट बिल्कुल नहीं है। मेरा जो गेस्ट है सब नॉन एसी में अभी हम रूम दे रहा है, क्योंकि वेदर अच्छा है, गेस्ट बोलता हमको एसी नहीं चाहिए, नॉन एसी चाहिए। फिर भी अभी कुछ महीना से, दो तीन महीना से हम लोग का बिल बहुत ज़्यादा आ रहा है। ये हम कंप्लेंट यही सर को भी लिखा है, लेटर भेजा है कि ये जब ये मीटर चेक कराइए, मीटर में कुछ प्रॉब्लम है, क्योंकि ये मीटर तो भाग रहा है, जबकि रीडिंग पूरा दिखा रहा है, पता नहीं कहाँ से रीडिंग आ रहा है इनका, रीडिंग बराबर आ रहा है मगर ये Smart Meter में कुछ गड़बड़ है। जब से लगा बिल बहुत ज़्यादा आ रहा है, हम लोग पूरा परेशान है। हम तो यहाँ तक भी कल जाके जेई सर को बोला कि ये जो मीटर है जल्द से जल्द रिमूव कीजिए, नहीं तो ये बहुत दिक्कत हो जाएगा हम लोग। इतना महीना, इतना हम लोग जितना इनकम नहीं रहेगा उससे ज़्यादा पेमेंट कैसे करेगा। इसीलिए यही प्रॉब्लम हम लोग को अभी भी इससे बहुत प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं हम लोग। हम तो यही चाहेगा कि ये Smart Meter को जितना जल्दी हो सके चेंज कर दे या तो रिमूव कर दे।
सर यही साहब ने आपको क्या आश्वासन दिया सर?
यही सर से तो मेरा बात नहीं हुआ, जेई सर से बात हुआ। जेई सर बोला आपका अर्थिंग चेक कराओ, आपका अर्थिंग में कुछ प्रॉब्लम है, तो हम अर्थिंग भी चेक करा लिया, तो अर्थिंग में भी कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, सब नॉर्मल है। फिर वो बोले अभी हम चेक कराएंगे, कुछ एक मीटर लाएंगे, मीटर ला के चेक कराएंगे, कुछ भी करें मगर ये बहुत ज़्यादा बिल है, क्योंकि हम लोग इसका पहले पेमेंट किए हैं, बहुत दिन से बिजनेस कर रहे हैं, जब से ये लगा है तब से हम लोग का बिल ज़्यादा ही आ रहा है। ऐसे नॉर्मल मेरा बिल एवरेज बिल दस हज़ार से ज़्यादा नहीं आता था।
ये मीटर लगने के बाद भी आपका दस हज़ार आया था सर कि उससे ज़्यादा ही आया स्टार्टिंग से?
नहीं, ज़्यादा ज़्यादा ही आया है। एक्चुअली सीज़न में आता है तो ठीक है, हम लोग का गेस्ट आता है तो प्रॉब्लम नहीं है। अभी प्रॉब्लम क्या है, हम लोग ऑफ सीज़न, ऑफ सीज़न में गेस्ट यहाँ पे हमारे ये साइड में पात्रापुर एरिया में नहीं आता ज़्यादा गेस्ट, तो ये मेरे हिसाब से तो बहुत ज़्यादा ही बिल आ रहा है, इसको कुछ ना कुछ तो हम लोग करना पड़ेगा।
नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर आपका नाम सर?
मेरा नाम अभिजीत अभिजीत विश्वास है। आ,
जी सर, आ, आपका Smart Meter है या नॉर्मल मीटर है सर?
मेरा Smart Meter है।
सर ये Smart Meter लगने से आपको कितना फ़ायदा हुआ है सर?
इसमें फ़ायदा नहीं हुआ, इसमें नुकसान हो रहा है। आ, नुकसान तो बहुत ज़्यादा हो रहा है। आ, Smart Meter का नाम में पैसा तो लूट हो रहा है। गवर्नमेंट इसको लगाया, लेकिन इसका बारे में कुछ अवेयरनेस नहीं किया है। पब्लिक को इसका बारे में जानकारी देना चाहिए, कैसा क्या है समझाना चाहिए, लेकिन डिपार्टमेंट कुछ भी नहीं कर रहे हैं। इस लोग क्या है, गवर्नमेंट का थ्रू प्राइवेट को कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हैं, लेकिन उस लोग आ रहे हैं, बस लगा के चले जा रहे हैं। इसमें बहुत नुकसान हो रहा है, पॉकेट से पैसा आम पब्लिक का निकल रहा है, बहुत जा रहा है।
सर आ, आपको कैसा नुकसान हुआ है सर? आप आप अपना अपना मकान है या किराए में है सर?
मैं एक छोटा सा रेंट रूम में रहता हूँ, तो उसमें एक मिनिमम अप्लायंस है, तो मैक्सिमम बिल एक पाँच सौ रुपये आना चाहिए, तो उसमें मैं पंद्रह सौ से ज़्यादा पेमेंट कर रहा हूँ। दो हज़ार, अभी तो बिल तीन हज़ार के आसपास आने लगा है। तो ये बहुत बड़ा बर्डन है मेरे ऊपर। एक प्राइवेट वर्कर हूँ मैं, तो उसके ऊपर सरकार को थोड़ा देखना चाहिए।
सर पहले आपको पाँच सौ रुपये आता था, लगभग पाँच सौ रुपये, अब आ रहा है तीन हज़ार रुपये।
जी। जी जी। जी।
तो इसको लेकर आपने कभी शिकायत की है सर?
हाँ, मैंने साइट ऑफिस में कंप्लेंट की है, तो वहाँ से कोई मेरे को रिप्लाई नहीं आया है। तो मैंने इसको जो है फॉरवर्ड किया है सीजीआरएफ में। सीजीआरएफ में मेरा अभी ट्रायल चल रहा है, वहाँ से अभी क्या रिप्लाई आता देखते हैं। वो उस लोग आए थे घर में चेक करने के लिए, तो उसका डिसीजन अभी तक आया नहीं, मैं उसका डिसीजन का वेट कर रहा हूँ।
सी जी आर एफ में जाने के बाद आपसे साइट ऑफिस वालों ने कांटेक्ट किया था सर?
हाँ, मुझे कांटेक्ट किया था, तुरंत मेरे को फ़ोन आया, तो साइट ऑफिस से मेरे को फ़ोन आया, तो मैं साइट ऑफिस गया है, तो साइट ऑफिस से मेरे को बोला है आप क्यों गया सीजीआरएफ में, आप लोग मेरे पास आना था। तो हम तो बोला आप लोग पास तो मैं आया था, लेकिन आप लोग कुछ एक्शन नहीं लिया मेरा कंप्लेंट को। तो एक बात है, वही टाइम में मेरे को बोला है कि आप केस को ड्रॉ कर लीजिए, आप लोग जो आपका जो केस है मैं सेटलमेंट कर दूंगा। तो ये सेटलमेंट का बात जो है मुझे जचा नहीं, उस लोग कैसे सेटलमेंट करेंगे गवर्नमेंट का ये चीज़ को, तो ये मेरा एक क्वेश्चन है। तो
तो सी जी आर एफ अभी फाइनल डिसीजन कुछ नहीं लिया है?
नहीं, अभी तक कोई डिसीजन आया नहीं है, आ, उसका मैं वेट कर रहा हूँ।
तो मतलब Smart Meter आपके लिए नुकसानदेही है?
बहुत नुकसान, बहुत नुकसान हो रहा है।
यदि हम देखें तो विद्युत विभाग का जो उपभोक्ता है एक लाख तीस हज़ार उपभोक्ता है, लेकिन Smart Meter जो है केवल सेवेंटी सिक्स थाउजेंड ही इंस्टॉल किया गया है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार साउथ अंडमान में लगभग thirty six thousand eight hundred smart meter लगा हुआ है। साउथ अंडमान छोड़कर नॉर्थ और मिडिल अंडमान में thirty nine thousand two hundred smart meter लगा हुआ है। अब सोचने वाली बात यह है, ये Smart Meter जो है टोटली कनेक्टेड है नेट के थ्रू, लेकिन साउथ अंडमान ऐसी जगह है जो सिटी माना जाता है और उस जगह में ही नेटवर्क का इतना प्रॉब्लम है, और नॉर्थ नॉर्थ और मिडिल अंडमान की तो बात ही छोड़ दीजिए, जहां नेटवर्क है ही नहीं वहां पे भी ऐसे Smart Meter को इंस्टॉल किया गया है। तो सोचने वाली बात है, ये सिर्फ अपना काम निकालने के लिए बस मीटर लगा दिया और अपना काम खत्म कर दिया। अब मीटर से मीटर चल रहा है, मीटर नहीं चल रहा है, कंज्यूमर को बराबर मैसेज जा रहा है, कंज्यूमर को मैसेज नहीं जा रहा है, कंज्यूमर परेशान है नहीं है, इससे कोई मतलब नहीं है। एडमिनिस्ट्रेशन का काम था मीटर इंस्टॉल करवाना और वो मीटर इंस्टॉल करवा के छोड़ दिया। अब भुगत रहे हैं जनता। दूसरी बात, प्रीपेड मीटर और पोस्टपेड मीटर के बारे में लोगों को कोई जानकारी है ही नहीं। अंडमान अंडमान के जनता को प्रीपेड और पोस्टपेड मीटर के बारे में बताया ही नहीं गया। पोस्टपेड और प्रीपेड मीटर में बहुत सारी विभिन्नता हैं और बहुत सारे फायदे और नुकसान हैं जिसके बारे में कंज्यूमर को बताया ही नहीं गया। और 2020 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक नोटिफिकेशन निकला था कि जितने भी पोस्टपेड Smart Meter हैं ये सबको हटाकर सभी जगह प्रीपेड Smart Meter लगाया जाए, जिससे कंज्यूमर को जो है उनका रीडिंग कितना हुआ है, उनका बिल कितना पेमेंट, उसका पेमेंट एक्चुअल पेमेंट कितना उनको बांधना है, ये सब जो है मैसेज के थ्रू उनको मिल जाता था। उनके फ़ोन में ऐप भी आ जाता था जिसमें मालूम हो जाता था कि आ, उनका जो है इलेक्ट्रिक बिल जो है इस महीने इतना यूनिट चला है, पहले इतना यूनिट था अब इतना यूनिट चला है और रीडिंग ये हुआ है, और उसके हिसाब से उनको पेमेंट करना था। अगर वो पेमेंट नहीं करते तो Smart Meter जो है अपने आप बंद हो जाता था। जैसे आप सिम रिचार्ज करते हैं उसी तरह इस मीटर को भी रिचार्ज किया जा सकता था, लेकिन वो ना करके पोस्ट मीटर पोस्टपेड मीटर को ज़बरदस्ती थोप दिया गया। क्यों? क्योंकि इसमें ना ही आपको कुछ रीडिंग पता चलेगा, ना ही आपको यूनिट के बारे में पता चलेगा और ना ही आपका बिल कितना आया ये आपको पता चलेगा। जो बंदा, जो कंज्यूमर पाँच सौ रुपये बिल बांधता था वो डायरेक्ट पाँच हजार रुपये बांधने में मजबूर है आज। वजह Smart Meter. जब ये बंदा अपने साइट ऑफिस में जाकर जेई से बात करते हैं तो वो बोल देते हैं ये हमारा पास नहीं है, ये तो प्राइवेटाइज हो गया, उन अब हम तो कुछ नहीं कर सकते।
मीटर चलो ना चलो, लेकिन इनके यहाँ पे मीटर रीडिंग बराबर दिखाया जा रहा है। ये कैसे हो रहा है? आदमी घर बंद करके चला जाता है, एक भी बल्ब नहीं जलता है, एक भी ट्यूब नहीं जलता है, एक भी फैन नहीं जलता है, लेकिन इनका मीटर बराबर चलता है और बराबर उनको बिल भी आ रहा है। जहाँ 300 बांधता था वहाँ 500 आ रहा है, जहाँ 500 बांधता था वहाँ 5000 आ रहा है। पूछने पर बता देते हैं कि अगले बार में हम इसको जो है सेटलमेंट कर देंगे। ये कैसे सेटलमेंट हो रहा है ये नहीं पता। ईएसएल कंपनी को ऑपरेशनल और मेंटेनेंस के लिए डिपार्टमेंट जो है हर महीने 22 से 25 लाख रुपए पे करता है। लेकिन ये ऑपरेशन और मेंटेनेंस क्या होता है, किस तरह का मेंटेनेंस ये कर रहे हैं? अगर आप कोई कस्टमर जाकर अगर बोल, कोई कंज्यूमर अगर जाकर बोल दे कि हमारा मीटर ओवर स्पीड है या हमारे मीटर में रीडिंग जो है ज़्यादा आ रहा है, तो इनके पास कोई सोल्यूशन नहीं है और ना ही ईएसएल का कोई बंदा साइट ऑफिस में बैठा है कि उस कंप्लेंट का निवारण कर सके। तो किस तरह का ऑपरेशन और मेंटेनेंस के लिए ये लोग 22 से 25 लाख रुपए गवर्नमेंट जो है उनको दे रहा है, ये सोचने वाली बात है। इसी तरह ऑपरेशन और मेंटेनेंस के लिए ईएसएल का अपना खुद का एक डाटा सेंटर होना था, डाटा सेंटर इनके पास कहीं नहीं है। इनका अपना कॉल सेंटर होना था, कॉल सेंटर नहीं है। एग्रीमेंट के हिसाब से ये सब उनके पास होना चाहिए था। अब ये जो है इनका पूरा डाटा जो है सॉफ्टेक द्वारा मॉनिटरिंग किया जाता है। तो सॉफ्टेक, सॉफ्टेक के पास हमारा डाटा कितना सिक्योर है? अब सॉफ्टेक अगर चाहे तो किसी भी रीडिंग के ऊपर उसको मैनिपुलेट किया जा सकता है, किसी की भी डाटा को बढ़ाया भी जा सकता है, किसी के डाटा को कम भी किया जा सकता है। मेरा बोलने का मतलब यह है किसी का भी बिल जो है ज़्यादा भी हो सकता है, किसी का भी बिल जो है कम भी हो सकता है। ये सॉफ्टेक द्वारा उसमें छेड़छाड़ किया जा सकता है। एक्चुअल में ईएसएल का एक डाटा सेंटर खुद का होना चाहिए था करार के मुताबिक, जो नहीं हुआ है। प्रशासन और ईएसएल के बीच जो एग्रीमेंट हुआ है उसके मुताबिक ईएसएल के पास टेस्टिंग लैब होना चाहिए था, जो नहीं है। दूसरी बात, हर एक साइट ऑफिस में Smart Meter को चेक करने के लिए एक्यूचेक मीटर देना होता था, ये भी कहीं पे नहीं दिया गया है। अब मीटर खराब है, मीटर सही है, मीटर चलता है नहीं चलता, ये देखने के लिए एक्यूचेक द्वारा उसको चेक किया जाता था, जो किसी भी साइट ऑफिस में ईएसएल द्वारा, द्वारा नहीं दिया गया है। तो फिर किस चीज़ का ऑपरेशनल और मेंटेनेंस चार्ज ये 25 लाख रुपए इनको दे रहा है, ये समझ से परे है। ईएसएल के साथ एलडी क्लॉज और लेटर टू क्रेडिट जैसे क्लॉज को भी इन्होंने अनदेखा करके कहीं ना कहीं ईएसएल को फ़ायदा पहुंचाने का काम किया है। ईएसएल को हर तरह से डिपार्टमेंट जो है ईएसएल को हर तरफ से फ़ायदा पहुंचा रहा है। इसमें अगर कंज्यूमर मरे तो मरे, इससे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ईएसएल को हर तरफ से फ़ायदा पहुंचाया जा रहा है। कई लोगों से हमारा बातचीत हुआ, वो जब सीजीआरएफ में जब कंप्लेंट लेकर चले जाते हैं तो उस समय एई आकर बोलते हैं कि आप अपना केस वापस ले लीजिए, हम कुछ सेटलमेंट कर देंगे। तो ये कौन सा सेटलमेंट हो गया? जब तक सीजीआरएफ में नहीं जाओगे तो क्या सेटलमेंट नहीं होगा? ये सोचने वाली बात है। यदि कॉन्ट्रैक्ट के साथ एलडी क्लॉज लगाया होता तो डिपार्टमेंट ईएसएल के ऊपर पेनल्टी लगा सकते थे अगर वो टाइम पे अपना काम पूरा नहीं किया होता तो। लेकिन कहीं ना कहीं ईएसएल को फ़ायदा पहुंचाने के लिए डिपार्टमेंट द्वारा ये क्लॉज लगाया ही नहीं गया। दूसरी बात, लेटर ऑफ क्रेडिट, इसके मुताबिक जिसमें डिपार्टमेंट का कुछ अमाउंट जो है उसमें डिपॉजिट रहता है। यदि प्रशासन कॉन्ट्रैक्टर को पेमेंट करने में नाकाम हो जाए तो इस पेमेंट से कॉन्ट्रैक्टर को पेमेंट करके जो भी सामान परचेज करना होता है वो कर सकते थे। यह क्लॉज भी नहीं लगाया गया। Smart Meter आज भी बहुत सारे कमर्शियल एस्टेब्लिशमेंट है जहां पे Smart Meter नहीं लगाया गया है। क्यों? उनको पता है कि Smart Meter अगर लगेगा तो इसका जो भुगतान हमको करना होगा वो दुगना या तिगुना करना पड़ेगा। तो ये जेई और एई के अंडरस्टैंडिंग में बहुत सारे एस्टेब्लिशमेंट ऐसा है जहां पर आज भी इलेक्ट्रॉनिक मीटर ही चल रहा है। एक बात हमारे गुप्त सूत्रों से यह भी पता चला है कि ईईएसएल के साथ करार होने के बाद विद्युत विभाग द्वारा कई सारे इलेक्ट्रॉनिक मीटर को परचेस किया गया है। ये क्यों? अब जब सारा जगह, हर जगह पे अगर Smart Meter लगना है तो फिर ये इलेक्ट्रॉनिक मीटर की परचेस क्यों की गई? इस पर भी सवालिया निशान है। अब हम देखते हैं, पहले जो था हर महीने महीने कंज्यूमर को जो है बिल आ जाता था, जिसके मुताबिक वो जाकर अपना पेमेंट कर देते थे। लेकिन अब लगभग तीन महीना हो जाता है बिल आने के लिए, जिसकी वजह से कंज्यूमर को जो है तीन महीने का एक साथ बिल भुगतान करना पड़ता है, जो कंज्यूमर के लिए भारी पड़ता है। Smart Meter आने के बाद से बिल बनकर तैयार होने में लगभग तीन महीना लग जाता है। इसके वजह से कंज्यूमर को जो है तीन महीने का भुगतान एक साथ करना पड़ जाता है, जो इन पर भारी पड़ता है। कुछ कुछ कंज्यूमर इस तरह तीन महीने में बिल नहीं बाँध पाने के कारण उनका जो है मीटर डिसमेंटल कर दिया जाता है। जब ये डिसमेंटल हो जाती है, उसके बाद कंज्यूमर को मीटर लगाने के लिए फिर से वही पुराना प्रोसेस को दोबारा से करना पड़ता है, जिसमें इनका काफ़ी अच्छा खासा पैसे का नुकसान हो जाता है। लोग परेशान हैं, लेकिन इस परेशानी का कोई निपटारा नहीं है डिपार्टमेंट के पास में। कहीं ना कहीं विद्युत विभाग और ईएसएल के मिलीभगत से कंज्यूमर जो टैक्स पेयर का पैसा जो है बड़ी मात्रा में धांधली हुआ है इसका, और यह एक जांच का विषय है। अंडमान निकोबार एडमिनिस्ट्रेशन और एंटी करप्शन को चाहिए कि इसकी तह तक जाए और इसका गहन जांच किया जाए, ताकि कंज्यूमर जो है इससे निजात पा सके। इसके ऊपर अवश्य जांच बनता है। हम ऐसी जानकारी और ऐसे खबरों को लेकर हम आपके पास फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।